अहमदाबाद के कोविड अस्पताल में धमन वेंटिलेटर को लेकर Congress ने जो मौत हुई है उसके लिए धमन वेंटिलेटर को जिम्मेदार बताया है और मुख्यमंत्री की कंपनी, मुख्यमंत्री के दोस्त की कंपनी को जो इसका मैन्युफैक्चरिंग कर रही है उसको जिम्मेदार बनाया है। वो हमारे साथ बातचीत करने के लिए Congress के अध्यक्ष Amit Chavda जी मौजूद हैं, उन्हीं से बात करते हैं। सर, ये बताइए कि आप लोगों को क्यों लगा कि ये जो वेंटिलेटर है यही लोगों की मौत के लिए जिम्मेदार है?
ये वेंटिलेटर का लॉन्चिंग 5 अप्रैल को सीएम ने खुद किया था। उनके मित्र की कंपनी थी तो उसका मार्केटिंग के लिए ये लॉन्चिंग किया गया है, ऐसा स्पष्ट मालूम होता है। क्योंकि जिस दिन लॉन्चिंग हुआ ना तो ये कंपनी के पास ये दमन के लिए कोई सर्टिफिकेट था, सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई ही उन्होंने 14 अप्रैल को किया और सरकार के प्रेशर में एजेंसी ने एक ही दिन में बिना कोई जांच किए 14 को अप्रैल को अप्लाई किया और 15 अप्रैल को सर्टिफिकेट दे दिया। हमने तो पहले दिन उसको welcome किया था, चलो भाई घर के कोई कंपनी ने सस्ते में वेंटिलेटर बना रहे हैं, लोगों को फ़ायदा होगा। लेकिन जब 15 मई को सिविल के सुपरिटेंडेंट ने, सिविल हॉस्पिटल के सुपरिटेंडेंट ने सरकार को कागज़ लिखा कि ये दमन जो आपने भेजा है वो COVID-19 के दर्दियों की सारवार के लिए ठीक नहीं है, उसकी वजह से लोग मर रहे हैं, तो तब जाके हमने एक जवाब जिम्मेदार विपक्ष के तौर पे ये मुद्दा हाईलाइट किया है और सरकार से जवाब मांगा है कि आज इतने दिनों में पूरे Gujarat में आपने 800 ये दमन इंस्टॉल किया है, तो उसके द्वारा कितने दर्दियों को सारवार दी गई और उसमें से कितने लोगों की मौत हुई, ये इन्फॉर्मेशन सरकार को हमें मुहैया करानी चाहिए। उसके आधार पे पता चलेगा कि ये दमन की वजह से क्या लोगों की मौत हुई है और ये सरकार की क्रिमिनल नेग्लिजेंसी है।
तो आपका ये कहना है कि मुख्यमंत्री के दोस्त की कंपनी होने की वजह से किसी भी तरीके की चेकिंग नहीं हुई?
मैं पहले दिन से हम कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री जी ने जिस तरीके से जल्दी में मैन्युफैक्चरिंग करवाया, जल्दी में लॉन्चिंग किया, बिना सर्टिफिकेट के लॉन्चिंग किया और सीधा हमारे Gujarat के लोगों पे अप्लाई किया, तो लोगों की ज़िंदगी ज़्यादा कीमती है या अपने मित्र की कंपनी का मार्केटिंग ज़्यादा ज़रूरी है? सरकार बार-बार बोल रही है कि ये मशीन हमें बिना पैसे के मुफ्त में मिला है, तो मुफ्त में मिला है तो इसका ये मतलब तो नहीं कि आप उसकी वजह से Gujarat के लोगों की जान जोखिम में डालो। मुफ्त में मिला तो उसका मतलब ये तो नहीं कि कोई दे, मुफ्त में दे रहा है तो जहर भी ले लो और लोगों को बांटो। ये क्रिमिनल निग्लिजेंसी सरकार की है और कंपनी के लोगों ने पहले दिन से ही बताया था कि ये कोई वेंटिलेटर मशीन नहीं है, ये एम्बू बैग जो होता है उसको मैकेनाइज किया हुआ ऑक्सीजन सप्लाई करने वाला मशीन है और वो ये जानते हुए भी सरकार ने लोगों पे उसको इस्तेमाल किया और लोगों की जान को जोखिम में डाला है।
हाँ, लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरीके से आज Gujarat सरकार के हेल्थ सेक्रेटरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने ये कहा कि इसके लिए डीजीसीआई का किसी भी तरीके का सर्टिफिकेशन की ज़रूरत नहीं रहती है।
हम सब जानते हैं कि जो भी मेडिकल लाइन के इक्विपमेंट्स है उसमें भी खास करके ये क्रिटिकल इक्विपमेंट है, वेंटिलेटर सी कैटेगरी में आता है, तो उसको तो डीजीसीआई का अप्रूवल चाहिए ही चाहिए। और सरकार बताए कि 5 अप्रैल को लॉन्च हुआ तब उसके पास कौन सा सर्टिफिकेट था। मैंने पहले ही बताया कि सर्टिफिकेट तो 14 अप्रैल को अप्लाई किया और 15 अप्रैल को सर्टिफिकेट लिया। तो ये भाजपा की केंद्र की सरकार हो या राज्य, राज्य की सरकार हो, दोनों सरकारें अभी एपिडेमिक का बिजनेस के लिए कैसे फ़ायदा उठाया जाए उसमें लगी हुई है। एपिडेमिक एक्ट में बदलाव किया और उसकी जो प्रोविज़न है उसको देखते हुए अपने बिजनेसमैन जो फ्रेंड्स है उनको कैसे फ़ायदा मिले और उनके थ्रू कैसे डुप्लीकेट आइटम सप्लाई की जाए, उसमें ये दोनों सरकार लगी हुई है।
मतलब आपका कहना ये है कि लोगों पे इसका एक्सपेरिमेंट किया गया?
आपने खुद ही देखा कि बिना किसी एक्सपेरिमेंट, बिना किसी को पहले ट्रायल, मेडिकल ट्रायल लिए सीधा इसको सिविल में इंस्टॉल कर दिया गया और सीधा COVID-19 के दर्दियों पे अप्लाई किया। तो ये एक जात का एक्सपेरिमेंट ही हुआ और इनके एक्सपेरिमेंट की वजह से आज सिविल में 300 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। तो हम सरकार से स्पष्ट डिमांड करते हैं कि आप पूरे Gujarat में बताइए कि ये दमन के थ्रू कितने लोगों को और कौन-कौन से दर्दियों को इसका ट्रीटमेंट दिया गया और उसमें से कितने लोगों की मौत हुई। ये सरकार बताए तो दूध का दूध और पानी का पानी सामने आएगा।
बिल्कुल, अहमदाबाद की सिविल अस्पताल में अब तक साढ़े तीन सौ जितने लोगों की मौत हुई है। हालांकि विपक्ष Congress ये कह रहा है कि जो मौत हुई है उसको में Gujarat सरकार की ओर से सीधे तौर पर ये आंकड़े दिखाने चाहिए कि कितने लोगों के ऊपर ये धमन जो है वेंटिलेटर उसका इस्तेमाल किया गया और उनकी मौत हुई। कैमरामैन उज्जवल ओझा के साथ गोपी घांगर, अहमदाबाद।